Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 13.1 से क्वेश्चन नंबर 8 करेंगे। Parveen wanted to make a temporary shelter for her car. Parveen एक अपनी गाड़ी को खड़ा करने के लिए एक टेम्परेरी शेल्टर यानी कि छप्पर बनाना चाहती है by making a box like structure with tarpaulin that covers all the four sides and the top of the car with the front face as a flap which can be rolled up. वो इस तरह का छप्पर बनवाना चाहती है। देखिए यहाँ है, ये बिल्कुल छप्पर जैसा मॉडल है। उसको गाड़ी का जो अपना खड़ा करने का छप्पर बनवाना है, एक शेल्टर बनवाना है, वो इस तरह का होगा कि चार तो इसमें ये दीवारें होंगी और आगे से ये जो फ्रंट है ये इस तरह का होगा कि यहाँ से इस जगह खुल जाएगी और इसमें गाड़ी घुस जाएगी और फिर इसको बंद कर दिया जाएगा। Assuming that the stitching margins are very small and therefore negligible. ये जो शेल्टर वो बनवा रही है ये तारपुलिन से यानी कि तिरपाल से बनवा रही है, कपड़ा होता है मोटा वो, और माना जा रहा है कि जो इसको सिलने में जो कपड़ा वेस्ट होगा ना, जो स्टिचिंग मार्जिन होगा वो बिल्कुल नेग्लिजिबल है, तो उसको आप इग्नोर कर दें। How much tarpaulin would be required to make the shelter of height 2.5 metre with base dimensions 4 into three metre. तो कितना कपड़ा चाहिए अगर वो जो शेल्टर है उस शेल्टर की जो हाइट है वो 2.5 मीटर होगी और जो बेस डायमेंशंस है, बेस डायमेंशन मतलब जहां पे जमीन पे ये टिका होगा उसकी डायमेंशंस है 4 इंटू थ्री मीटर। तो कितना कपड़ा लगेगा ये आपको बताना है। सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ के ना आपको फिगर को समझना होता है कि जो चीज़ बनेगी वो किस तरह की बनेगी। यहाँ पे फोर साइड की बात कर रहा है तो चार जगह पे कपड़ा लगेगा, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर लगेगा और ऊपर भी लगेगा। तो यहाँ जो कपड़ा लगेगा, एक तो lateral surface area of cuboid, क्योंकि ये जो बनेगा स्ट्रक्चर ये आपका क्यूबॉइड की शेप का होगा। Lateral surface area of cuboid plus area of ये जो टॉप है, अब एरिया टॉप, टॉप क्या है इसका, रेक्टेंगल शेप का है, तो लेंथ इनटू ब्रेड्थ। तो एरिया ऑफ तारपुलिन रिक्वायर्ड हो जाएगा lateral surface area of cuboid plus area of top. अब क्यूबॉइड का लेटरल सरफेस एरिया होता है two height length plus breadth, और एरिया ऑफ टॉप यहां आप समझ ही गए, ये रेक्टेंगल है तो length into breadth. Values put करते हैं, टू का टू, हाइट जो यहां पे दे रखी है शेल्टर की ये 2.5 है तो इंटू 2.5। लेंथ और ब्रेड्थ, लेंथ ब्रेड्थ वो हो जाएंगी जो बेस डायमेंशंस बोली गई हैं, ये है 4 प्लस थ्री प्लस में लेंथ इंटू ब्रेड्थ यानी 4 इंटू थ्री। सॉल्व कर देते हैं, 2.5 को 2 से मल्टीप्लाई किया तो 5 आ गया, यहाँ ब्रैकेट में 7 बन गया, प्लस फोर थ्री ज़ार ये 12 हो गया, सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव हो गया, प्लस में 12 किया इनको सम किया तो ये 47 आ गया, क्योंकि क्वेश्चन मीटर में है और एरिया है तो मीटर का स्क्वायर। तो टोटल कपड़ा, टोटल तारपुलिन जो लगेगा इस शेल्टर को बनाने के लिए 47 मीटर स्क्वायर होगा। यही आपका आंसर है। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।